इस पॉडकास्ट से हम लोग शुरुआत करेंगे सप्रेशन ऑफ the Revolt की, कि 1857 का जो Revolt था उसकी सप्रेशन कैसे की गई, उसको दबाया कैसे गया, और उसके बाद हम देखेंगे कि आखिर ये Revolt फेल क्यों हुआ। देखिए, दबाया कैसे गया वो प्रोसेस है, और फेल कैसे हुआ ये जानने का कारण है, समझना है कि क्या कमी थी। सबसे पहले पढ़िए कि सप्रेशन कैसे किया गया था, क्या प्रोसेस था। सबसे पहले तो ये समझिए कि the Revolt was finally suppressed. एक ये स्टेटमेंट है कि Revolt जो है फाइनली पूरी तरह सप्रेस कर दिया गया। ब्रिटिश ने दिल्ली कब रिकैप्चर किया? सितंबर 20 को ही कर लिया था 1857 को। मई 10 को मेरठ में विद्रोह हुआ, उसकी शाम ही वहाँ से घुड़सवार वगैरह दिल्ली गए। तो दिल्ली में भी उसके थोड़ी देर बाद ही Revolt होने लगा था। सितंबर 20 1857 को दिल्ली को फिर से ब्रिटिश लोगों ने रिकैप्चर कर लिया। इसके बीच में एक बहुत लंबी, है ना, फाइटिंग हुई, बहुत लोग मारे गए। इनफैक्ट जो इस रिकैप्चर का लीडर था ब्रिटिश का, आर्मी का, वो था जॉन निकलसन। जॉन निकलसन ने बहुत अच्छी फाइट दी, ठीक है, वो लोग बहुत कुशल थे, लेकिन फिर भी जॉन निकलसन को उस लड़ाई में ऐसे घाव लगे कि कुछ दिनों बाद ही उस इंजरी से जॉन निकलसन की डेथ हो गई। अब जॉन निकलसन का नाम याद रखो, रिकैप्चर करवाया था दिल्ली में, लेकिन बाद में घायल होकर उसकी मृत्यु भी हो गई। बहादुर शाह को मैंने आपको पहले भी बताया था कि प्रिजनर बना दिया गया। कैप्चर करके बहादुर शाह जफर को, जो कि काफ़ी बूढ़े हो चुके थे, तो मारा तो नहीं किया, फांसी नहीं दी गई, लेकिन बहादुर शाह जफर को बर्मा भेज दिया गया, म्यांमार भेज दिया गया। बाकी जो रॉयल प्रिंसेस थे, बहादुर शाह जफर के जितने बेटे थे, कहते हैं कि 10 रॉयल प्रिंसेस थे, सारे को on the spot point blank से, मतलब कि एकदम सिर पे, ललाट पे, फोरहेड पे गन रख के उनको गोली मार दी गई सारे लोगों को। और सारे लोगों को गोली मारी सीधे सीधे खुद से लेफ्टिनेंट हडसन ने, याद रखिएगा, लेफ्टिनेंट हडसन ने सीधे सीधे पॉइंट ब्लैंक पे बहादुर शाह जफर के जितने भी सारे रॉयल प्रिंसेस थे, उसके अलावा भतीजे वगैरह सबको देखिए गोली मार दी। तभी तो बहादुर शाह जफर कहते हैं शायरी में कि दो गज जमी भई ना मिली, मरने के बाद जो दफन होता है उसके लिए अपने दिल्ली में दो गज जमीन भी ना मिली, जो जमीन मिली वो रंगून में मिली। खैर, emperor was exile to Rangoon, exile कर दिया रंगून में, वहीं जेल में रख दिया। और कुछ सालों बाद, 5 साल बाद 1862 में बहादुर शाह जफर की उसी जेल में डेथ हो जाती है। नाम है जो गुद-, गुमनाम हो जाता है। ये भी याद रखिएगा कि इसके बाद जो है रियल मुगल कोई नहीं बचा रॉयल फैमिली का, क्योंकि सारे प्रिंसेस को मार दिया गया, कोई नहीं बचा उसके बाद, जो हैं बस क्लेम करने वाले हैं।
तो जो आपका हाउस ऑफ मुगल्स था फाइनली एक्सटिंग्विश हो गया इंडिया से कम्प्लीटली। और बाकी जो है दिल्ली के, चूँकि दिल्ली के लोगों ने भी समर्थन किया था, तो दिल्ली के जो लोग थे उन पे जो है बहुत जुर्म बरपाया गया। कहते हैं terrible vengeance was wreaked on the inhabitants of Delhi, बहुत गंदा बदला लिया गया। और जो जैसे ही दिल्ली का फॉल होता है, तो चूँकि फोकल पॉइंट तो दिल्ली था, सब कुछ तो दिल्ली में ही था, वहीं से तो लीडरशिप, सेंट्रल लीडरशिप ली जा रही थी, वहीं तो मुगल बहादुर शाह जफर को एम्परर ऑफ द इंडिया बोला जा रहा था। तो धीरे धीरे सारी जगहों से भी रिवोल्ट जो है ख़त्म होता है। वो थोड़ी जगह कुछ देख लीजिए, वन बाय वन जितने भी ग्रेट लीडर्स थे रिवोल्ट के, वो सारे फेल हुए। फेल मतलब मैं एफ I L नहीं बोल रहा हूँ, फेल मतलब गिरना बोल रहा हूँ। गिर गए, अपनी चीज़ों में सक्सेसफुल नहीं हो पाए क्योंकि उनका लीडर ही मारा गया। मिलिट्री ऑपरेशंस कानपुर के लिए अगर बोलें तो कानपुर में जैसे ही रिकवरी हुई तो साथ ही साथ आपके लखनऊ में भी रिकवरी हुई, पास में, पास में ही था। Sir Colin Campbell, sir Colin Campbell ने कानपुर को दिसंबर 6 1857 को हथिया लिया। नाना साहब को कानपुर में हरा दिया गया और नाना साहब को एग्जाइल तो नहीं किया गया, वो मराठा लोग देखिए गुरिल्ला वार में एक्सपर्ट थे, तो वो एस्केप कर गए और एस्केप करके नाना साहब जो है कानपुर छोड़ के नेपाल चले गए 1859 की शुरुआत में, और आज तक नहीं पता चला कि नाना साहब उसके बाद कहाँ गए थे, कैसे थे। जो उनके क्लोज एसोसिएट थे तात्या टोपे, अब तात्या टोपे को तो बहुत गुरिल्ला वार वगैरह करना आता था, तो वो सेंट्रल इंडिया के मध्य प्रदेश के नर्मदा के आसपास के जंगलों में चले गए। आपको पता ही होगा ग्वालियर के आसपास ही ये सारे जंगल वगैरह भी हैं मध्य प्रदेश के। लेकिन उनके एक इंसान ने उनको धोखा दे दिया, उनके खुद के इंसान ने, और बता दिया कि वो जंगल में कहाँ पे हैं। सो रहे थे, सोते हुए उनको अप्रैल 1859 में पकड़ लिया गया और उनको जो है जान से मार दिया गया। झांसी की रानी पकड़ी नहीं गई, कहते हैं बैटलफील्ड में लड़ते लड़ते पुरुषों के साथ मारी गई। तो कुछ लोग बोलते हैं कि पूरे रिवोल्ट में अगर कोई एक मर्द था तो वो झांसी की रानी ही थी। हालाँकि आज के कॉन्टेक्स्ट में ये बोलना मर्द मतलब लड़ाई करता है बस, औरतें नहीं करती, ये गलत होगा, अब तो सब बराबर हैं। Jhansi was recaptured by Sir Hugh Rose, याद रखिएगा इसी ने हराया था झांसी की रानी को। नाम था sir Hugh Rose, H U G H है, रोज है, यही प्रोनाउंसिएशन है मेरे हिसाब से। 1859 में कुंवर सिंह जो आपके बिहार के जमींदार थे, बख्त खां आपको बताएँ पहले, बख्त खां, जनरल बख्त खां, खान बहादुर खां बरेली, और बाकी नाना साहब के एक भाई थे राव साहब, और बाकी जो आपके मौलवी अहमदुल्ला का बताया था, ये सारे लोगों की डेथ हो जाती है 1859 में। नाम फिर से याद रखिएगा, कुंवर सिंह, बख्त खान, खान बहादुर खान और बरेली एंड राव साहेब, ये एक नया नाम आप सुन रहे हैं, ये नाना साहब के भाई थे। ये सारे लोग मारे गए 1859 तक, सारे लोग मारे गए। और जो बेगम ऑफ अवध थी जिन्होंने वार डिक्लेयर किया था, उनको बोला कि आप नेपाल चले जाओ, आपको मारेंगे नहीं, लेकिन वो नेपाल भेज दिया उनको।
बनारस में भी एक रिबेलियन ऑर्गेनाइज हुआ था, उसको कर्नल नील ने, N E I L L, colonel Neill ने बुरे तरीके से दबा दिया और जितने लोगों ने वहाँ पे माना जाता है कि रिबेल किया था, सारे लोगों को फांसी लगा दी गई। और जो बाकी जो डिसऑर्डरली सिपाही थे, जो बातें नहीं मानते थे, उनको भी फांसी लगा दी गई बनारस में। 1859 के अंत तक ब्रिटिश अथॉरिटी जो तो इंडिया में पूरी तरह से रीएस्टैब्लिश हो चुकी थी फिर से। तो दो साल यही प्रॉब्लम हुई, 1859 में पूरी तरह से रीएस्टैब्लिश कर दिया। लेकिन इस लड़ाई में ब्रिटिश गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा इमेंस सप्लाईज देनी पड़ी, मेन की, मनी की, मटेरियल की, आर्मी की, है ना। और याद रखिएगा कि इस चीज़ का खर्च जो है ब्रिटिश नहीं उठाएँगे, बाद में इंडियन कम्युनिटी से ही, इंडियन पब्लिक से ही टैक्सेशन के थ्रू किसी तरह से ड्रेन करके यहाँ से वेल्थ का एंटायर कॉस्ट जो है सप्रेशन का निकाल लिया जाएगा। तो यही अपना जो नेक्स्ट सेक्शन होता है, शुरुआत होती है यहाँ पे। अब हम लोग पेज नंबर यहाँ पे 177 के नीचे वाले पोर्शन में हैं कि ये Revolt फेल क्यों हुआ, why the Revolt failed. कई सारे रीजन हैं। एक तो है कि ऑल इंडिया पार्टिसिपेशन नहीं था, सारे क्लासेस ने ज्वाइन नहीं किया था, आर्म्स और इक्विपमेंट्स अच्छे नहीं थे, कोऑर्डिनेटेड नहीं था, पुअरली ऑर्गेनाइज था और कोई एक यूनिफाइड आइडियोलॉजी नहीं थी। तो ये सारी चीज़ों को जो है थोड़ा थोड़ा यहाँ पे देख लीजिए, दिया हुआ है। तो पहला तो कि ऑल इंडिया पार्टिसिपेशन नहीं था। था क्या ऑल इंडिया बताइए? साउथ में था क्या? नहीं था। लिमिटेड टेरिटोरियल स्प्रेड था। हम ये नहीं कर रहे कि टेरिटोरियल स्प्रेड जो था छोटा था, लेकिन फिर भी लिमिटेड था। और यही था वन ऑफ द फैक्टर्स कि पूरे भारत की जनता, पूरे भारत की टेरिटोरी में ये विद्रोह नहीं हुआ। इनफैक्ट आप देख लो ना, ग्वालियर के राजा ने ही साथ नहीं दिया, यही बड़ी प्रॉब्लम थी। Eastern, southern, western parts of India remain more और लेस अनअफेक्टेड। ईस्टर्न इंडिया अगर आप चले जाओ, झारखंड, बंगाल का एरिया तो बहुत ज़्यादा अफेक्ट नहीं था वहाँ पे। साउथ तो ऑलमोस्ट अनटच्ड था। वेस्टर्न पार्ट वगैरह में भी, गुजरात वगैरह में कुछ नहीं था, राजपूताना में भी कुछ खास नहीं था। जो था ज़्यादातर आपके नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंसेस और आपके यूपी में ही था। थोड़ा बहुत आपके बुंदेलखंड एरिया, तो बुंदेलखंड भी तो यूपी से ही सटा हुआ है, इसी एरिया में थोड़ा बिहार का एरिया हो गया और क्या, बाकी तो अनअफेक्टेड रहे। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि यहाँ जब भी थोड़ी बहुत अपराइजिंग जब पहले हुई थी तो उसको ब्रिटिश ने बहुत बुरे तरीके से सप्रेस किया था। वो जो मैसेज गया हुआ था पहले का कि ये भाई बुरे तरीके से मारते हैं, तो शायद वहाँ के लोग वो डर गए, शायद या किसी ने लीडरशिप नहीं ली। दूसरा ये फैक्टर है कि सारे क्लासेस ने ज्वाइन नहीं किया। लिखते हैं स्पेक्ट्रम में all classes did not join. अब मैंने आपको पहले बताया था कि ढेर सारे क्लासेस ने ज्वाइन किया है ना, लेकिन कुछ क्लासेज ऐसे थे जिन्होंने, कुछ ग्रुप्स ऐसे थे जिन्होंने इस रिबेलियन को, इस Revolt को ज्वाइन नहीं किया।
Big zamindars acted as break waters to storm. ये जो स्टॉर्म था उसके लिए जो ब्रेक वाटर है, जो आंधी तूफान का पानी जो रोक, जो रो-, रोकना होता है, उसके लिए कई बार बिग जमींदार ने ब्रेक वाटर की तरह काम किया। देखिए इनफैक्ट जब आप अवध के तालुकदार को भी देखेंगे तो उन लोगों ने बैक ऑफ कर लिया था। कैसे बैक ऑफ कर लिया था? ब्रिटिश लोगों ने इसी Revolt के दौरान बोला कि भाई हम तुम्हारा जो लैंड हमने लिया है तालुकदार को, 21,000 जो तालुकदार थे जो खाली कराया है, जैसे ही ये पूरा Revolt खत्म होगा हम आपको लौटा देंगे, आप चिंता मत करो। तो वो तो ज़मीन के लिए लड़ रहे थे, उनको तो और कोई मतलब था नहीं, वो तो अमीर लोग थे। तो उन्होंने बोला कि वाह इज्जत फिर से आ जाएगी, तो चलो ठीक है, तो बैक ऑफ करके धोखा दे दिया। मनी लेंडर और मर्चेंट जो थे उनको तो आपको पता ही है, मनी लेंडर और मर्चेंट को तो नुकसान हो रहा था इस Revolt से, तो म्यूटिनियर्स ने उसको बहुत परेशान किया था, है ना। तो मनी लेंडर और मर्चेंट जो थे उन्होंने ये सोचा कि वो ब्रिटिश के अंदर ही ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहेंगे, ब्रिटिश की पैट्रोनेज ही उनको ज़्यादा अच्छी है क्योंकि वो नए ज़मींदार हैं और ब्रिटिश के रूल के अंदर ही नए ज़मींदार पैदा हो रहे थे, तो उन्होंने साथ नहीं दिया। ऑल्सो देखिए एक बहुत बड़ी बात, ये जो एजुकेटेड इंडियंस, हालाँकि बहुत लोग एजुकेटेड थे नहीं, लेकिन कुछ लोग जो एजुकेटेड इंडियंस थे उनको ये Revolt थोड़ा बैकवर्ड लुकिंग दिख रहा था कि ये क्या चमड़े के नाम पे मतलब और सी क्रॉस करने के नाम पे लड़ाइयाँ कर रहा हो, अरे ब्रिटिश लोग हैं, गोरे लोग हैं, बड़े मॉडर्न हैं, उनका साथ देना चाहिए। क्या फ्यूडल लीडर के लिए लड़ रहे हो, ज़मींदारों के लिए लड़ रहे हो, मुगल के लिए लड़ रहे हो ना, ट्रेडिशनल कंजर्वेटिव्स या रिएक्शनरी पीपल के लिए लड़ रहे हो, तो नहीं, मॉडर्निटी होनी चाहिए, ब्रिटिश ठीक है। तो कुछ एजुकेटेड इंडियन इस व्यू वाले भी थे, कहते हैं ना लिबरल लोग। These people held high hopes that British would usher in an era of modernization. English पढ़ेंगे, क्या पर्शियन पढ़ रहे हो, अभी तक संस्कृत पढ़ रहे हो। ऑल्सो रूलर्स जो थे मोस्टली उन्होंने देखिए रिफ्यूज़ कर दिया था। मैंने आपको पढ़-, पढ़ाया तो रूलर्स कितने बताए मैंने आपको, दो चार बताए, बाकी तो ज़मींदार वगैरह थे। एक तो आपने मुगल बादशाह को बना दिया ज़बरदस्ती, बाकी रूलर्स लोगों ने कहाँ ज्वाइन किया, बल्कि उन्होंने ब्रिटिश को सपोर्ट दिया, जैसे कि आपका सिंधिया लोग हो गए, जैसे जिन लोगों ने नहीं पार्टिसिपेट किया तो सुनिए, मराठा जो दोनों मध्य प्रदेश में जो हैं, सिंधिया ऑफ ग्वालियर हो गए, और इंदौर में कौन है, होलकर हैं। ये सिंधिया ऑफ ग्वालियर और इंदौर के होलकर, इन दोनों ने ब्रिटिश का साथ दिया। पटियाला के जो राजा थे उन्होंने ब्रिटिश का साथ दिया। सिंध के राजा जो थे, जो चीफ वगैरह थे पॉपुलेशन के, या सिख के जो चीफटेंस होते थे, इन सारे लोगों ने देखिए र-, ब्रिटिश का साथ दिया। कश्मीर के जो महाराजा थे उस टाइम पे, कश्मीर में आपको पता ही है ना, सिख डायनेस्टी के अंदर नीचे ही वहाँ के फिर बाद में महाराजा वगैरह बने थे कश्मीर वाले, तो उन लोगों ने भी ब्रिटिश का साथ दिया। और कहते हैं कि बाय वन एस्टिमेट कि इंडिया की जो टोटल एरिया था अगर बात करें और टोटल पॉपुलेशन की बात करें, तो टोटल एरिया में देखिए 1/4 एरिया इंडिया इंडिया का जो था वहीं पे Revolt हुआ, 25% में ही Revolt हुआ। और अगर पॉपुलेशन की बात करें तो ये कहते हैं कि वन टेंथ पॉपुलेशन ही अफेक्टेड हुई थी इस Revolt से, बाकी जो नाइन बाई टेन पॉपुलेशन थी उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। तीसरा रीज़न ये है कि इनके आर्म्स और इक्विपमेंट के ही तरह किसी तरह से ब्रिटिश के मैच नहीं थे। अब छीना झपटी करके जो अपने गैरिसन वगैरह से लेकर आए थे वो आर्म कितना रहेगा, वो गोलियाँ कितने दिन चलेंगी। इंडियन सोल्जर्स देखिए पुअरली इक्विप्ड थे मटेरियली, वो कई बार तलवार लेके लड़ रहे थे, बताइए भाला लेके लड़ रहे थे, सोर्ड्स एंड स्पीयर्स लेके लड़ रहे थे, गन तो बहुत कम थे, है ना, मस्केट्स बहुत कम थे, मस्केट भी इसी तरह का औजार हुआ। On the other hand, on the other hand European soldiers के पास क्या था बताइए, एनफील्ड राइफल था, उनको तो कोई शर्म नहीं थी यूज़ करने में चमड़ी। इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ जो था उससे उनकी इंफॉर्मेशन पास होती रहती थी, जो कि किसी एक भले इंसान ने रोकने की कोशिश की थी, पिछले पॉडकास्ट में मैंने आपको बताया था। इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ इनके पास कहाँ से आएगा, हमारे म्यूटिनियर्स के पास, बताइए। तो स्ट्रैटेजी जो होती है समझने की रिबेल्स की, उससे उनको बहुत इलेक्ट्रिक टेलीग्राफ से मदद मिल जाती थी। नेक्स्ट ये है अनकोऑर्डिनेटेड एंड पुअरली ऑर्गेनाइज था। देखिए पूरा Revolt जो था बिखरा सा था, कोऑर्डिनेशन की बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, कम्युनिकेशन कोऑर्डिनेशन कैसे करते आखिर, मजबूरी थी, कोऑर्डिनेशन नहीं था, कोई सेंट्रल लीडरशिप अच्छी नहीं थी। और जो प्रिंसिपल इसके जो रिबेल लीडर्स थे जैसे कि नाना साहब, तात्या टोप, कुंवर सिंह, लक्ष्मीबाई, तो अगर आप कंपेयर करें तो ब्रिटिश के जो ऑफिसर्स थे, जो जनरल थे, उनके हिसाब से ये लोग पीछे थे, क्योंकि उनकी जो स्केलिंग थी अलग लेवल की थी, उनकी जो ट्रेनिंग थी अलग लेवल की थी, है ना। और ईस्ट इंडिया कंपनी में अगर बात करें अपने रानी, मतलब झांसी की रानी लक्ष्मीबाई जो हैं थी और कुंवर सिंह, तात्या टोपे से अगर कंपेयर करें तो ब्रिटिश ऑफिसर में देखिए एक्सेप्शनल एबिलिटीज़ वाले मैन थे। ये जो लॉरेंस ब्रदर्स थे, जॉन निकलसन जो अब थोड़ी देर पहले बताया, जो कि जान मतलब हाथ धो बैठे अपने, बाकी जेम्स आउटराम, हेनरी हैवलॉक, ये सारे लोग जो काफ़ी कुशल माने जाते थे, स्किल्ड माने जाते थे ऑफिसर्स में इस तरह की लड़ाई में। नेक्स्ट ये रीज़न है कि कोई यूनिफाइड आइडियोलॉजी नहीं थी, सबके अपने अपने मतलब थे। म्यूटिनियर्स जो थे उनके पास भी कोई क्लियर अंडरस्टैंडिंग नहीं थी कि कॉलोनियल रूल कैसा है, क्या है, इसमें क्या खराबी है। कोई फॉरवर्ड लुकिंग प्रोग्राम नहीं था कि चले जाएँगे तो क्या करेंगे भाई, मुगल बादशाह को बनाएँगे क्या, पहले मुगल बहुत अच्छा रूल चला रहे थे क्या। कोई कोहेरेंट आइडियोलॉजी भी नहीं थी, सबकी अपनी अलग-अलग थी। और कोई पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव नहीं था, डेमोक्रेसी लाएँगे कि नहीं लाएँगे, ये सब तो कुछ था ही नहीं। कोई अल्टरनेटिव नहीं प्रेजेंट किया इन्होंने। जैसे गांधी जी एक अल्टरनेटिव दे रहे थे, तिलक एक अल्टरनेटिव दे रहे थे कि अल्टरनेटिव दे रहे थे कि भाई स्वराज होगा, हम रूल करेंगे, डेमोक्रेसी लाएँगे। इनके पास तो ऐसा कुछ था नहीं। रिबल्स इनफैक्ट डाइवर्स एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते थे, अलग-अलग जगह से आते थे, सबके डिफरिंग ग्रीवेंसेस थे, है ना। और उनकी जो अंडरस्टैंडिंग थी कि उस टाइम का करंट पॉलिटिक्स कैसा था, सबकी अलग-अलग अंडरस्टैंडिंग थी। तो यही चीज़ें थी। साथ ही साथ जो इंडियंस के अमंग यूनिटी थी वो भी काफ़ी मिनिस्कल थी, यूनिटी नाम की कोई चीज़ थी नहीं। और कह सकते हैं कि वो यूनिटी का न होना इंडियन क्या उस टाइम पे इंडियन हिस्ट्री से देखें तो अनअवॉइडेबल अनअवॉइडेबल था। इतना सोशल डिवाइड था कि वो यूनिटी में प्रॉब्लम आनी ही थी। मॉडर्न जो नेशनलिज्म होता है कि भारत एक राष्ट्र है, ये कंसेप्ट तो देखिए सल्तनत के टाइम से लेकर मुगल के टाइम तक किसी को पता ही नहीं था। और कह सकते हैं कि 1857 के Revolt के पहले इनफैक्ट इंडियन लोग कम यूनाइटेड थे। जब एक बार Revolt हो जाता तो लोगों को एक थोड़ी कॉन्शियसनेस जगती है, रात्रि से उठते हैं। इस Revolt ने कहीं ना कहीं लोगों को थोड़ा करीब ला दिया है ना, एक कॉन्शियसनेस आया कि हम एक शायद कंट्री से बिलोंग करते हैं। खैर, इसके अलावा Hindu-Muslim Unity Factor देखिए इसमें, ये जो Revolt था, एंटायर जो Revolt था, उसमें हिंदू और मुस्लिम के बीच में, ये अच्छा फैक्टर बता रहा हूँ, मैंने रीजंस ऑफ फेलियर बता दिए, मैं एक नया फैक्टर बता रहा हूँ Revolt में, Hindu-Muslim Unity Factor, वो आपको अलग से पढ़ना है। ये अच्छी चीज़ थी। आपने देखा होगा कि कई जगह जहाँ पे दरबार लगाए जा रहे थे इस Revolt के बाद, तो हिंदू मुस्लिम सबको बराबर जगह दी जा रही थी। इनफैक्ट ये पूरे Revolt में हिंदू और मुस्लिम के बीच में कंप्लीट कोऑपरेशन था, इक्वालिटी थी हर लेवल पे, लोगों के बीच में, सोल्जर्स के बीच में, लीडर्स के बीच में, तीनों लेवल पे सारे के सारे जो रिबेल्स थे उन्होंने बहादुर शाह जफर को अपना, जो कि एक मुस्लिम थे, अपना एम्परर माना। चाहे वो कुंवर सिंह की बात करें या तात्या टोपे की बात करें या लक्ष्मीबाई की बात करें, सबने पूरे जो है हिंदुस्तान का जो एम्परर माना वो बहादुर शाह को माना। तो हिंदू मुस्लिम का तो उस टाइम पे कोई डिवाइड नहीं था, है ना। और जो फर्स्ट इम्पल्स आया था हिंदू सिपाही को मेरठ में मार्च करने का दिल्ली को, तो दिल्ली में मार्च करके कहाँ गए वो? मुगल इंपीरियल कैपिटल दिल्ली गए, कोर्ट में गए। और अगर बाद में अपने जो फ्रीडम स्ट्रगल के नेता बने मौलाना आज़ाद, उनकी बात माने तो उनका कहना था, two facts stand out clearly in the midst of the tangled story of the rising 1857. 1857 की स्टोरी बहुत जो है आपस में उलझी हुई है, लेकिन उस उलझन में से दो सुलझन तो पक्का है, दो फैक्ट तो पक्के हैं। फर्स्ट फैक्ट ये है कि एक सेंस ऑफ यूनिटी जो थी लोगों के बीच में, हिंदू और मुस्लिम के बीच में, वो बड़ी नोटिसेबल थी, रिमार्केबल थी। दूसरा ये है कि लोगों का मुगल क्राउन के प्रति बहुत हाई लेवल का लॉयल्टी था। रिबेल हो सिपाही हो, बोथ हिंदू और मुस्लिम दोनों आपस में एक दूसरे के सेंटिमेंट की बहुत रिस्पेक्ट करते थे। मुस्लिम ये नहीं बोलता था कि नहीं कारतूस में गाय का चमड़ा हो तो क्या दिक्कत है, नहीं। और हिंदू ये नहीं बोलता था कि कारतूस में सुअर का चमड़ा हो तो क्या दिक्कत है, नहीं। जैसे ही, जैसे ही बहादुर शाह जफर को एम्परर ऑफ द इंडिया बनाया जाता है, याद रखिएगा, उसी टाइम पे काउ स्लॉटर को जो है बैन कर दिया जाता है ताकि हिंदू सेंटिमेंट्स की रक्षा हो।
किसी भी एरिया में Revolt सक्सेसफुल होता था वहाँ पे काउ स्लॉटर को बैन कर दिया जाता था। Both Hindus and Muslim were well represented in leadership. For instance, जैसा आपको नाना साहब की बात करें तो नाना साहब के पास पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा के जो एक्सपर्ट थे, जो एड थे, जो सलाहकार थे, वो नाना साहब के अजीमुल्ला थे। अजीमुल्ला मुस्लिम होने के बावजूद भी नाना साहब ने उनको देखी, जबकि पहले मराठाओं और मुस्लिम की बहुत लड़ाइयाँ हुई थी, लेकिन यहाँ पे यूनिटी थी। नाना साहब अपना लीडरशिप किसको, लीडर किसको मान रहे हैं? बहादुर शाह जफर को। और नाना साहब की मदद कौन कर रहा है? अजीमुल्ला। उनके लिए एक एक्सपर्ट पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा फैला रहा है, ओपिनियन दे रहा है, उनका एड है। अच्छा, लक्ष्मीबाई नहीं क्या? लक्ष्मीबाई ब्राह्मण रूलर थी, जबकि याद रखिएगा लक्ष्मीबाई राजपूत नहीं थी, ब्राह्मण रूलर थी। उनको सॉलिड सपोर्ट था अफगान सोल्जर्स का। जो अफगान सोल्जर्स थे उन्होंने लक्ष्मीबाई का बहुत सपोर्ट किया था। तो कह सकते हैं कि जो 1857 के इवेंट्स थे वहाँ पे कोई बेसिक कम्युनल जो था, मतलब या सेक्टेरियन बिलीफ था, वो नहीं आया था। वो आएगा कब? जब अब ब्रिटिश समझ जाएंगे कि ये हिंदू मुस्लिम की यूनिटी में ही प्रॉब्लम है, तो 1858 से कुछ ऐसी ऐसी हरकतें करने लगेंगे कि इंडिया में जो है सोशियो रिलीजियस डिवाइड बढ़ने लगेगा और वो तोड़ के इंडिया का सोशल स्ट्रक्चर उनको बहुत फ़ायदा होता है आगे एडमिनिस्ट्रेशन चलाने में। ये हो गया। अब पढ़ते हैं कि इस Revolt का नेचर क्या था। यहाँ से यूपीएससी बहुत क्वेश्चन पूछती है, तो इस बात पे आप ध्यान दें कि नेचर ऑफ the Revolt क्या था। अब नेचर ऑफ the Revolt के बारे में डिफरिंग व्यूज़ हैं। अगर बात करें ब्रिटिश हिस्टोरियन की तो वो इसको बहुत नीच तरीके से देखते हैं, तो बोलते हैं नहीं ये तो बस सिपाही म्यूटिनी था, सिपाहियों ने थोड़ी म्यूटिनी कर दी थी, छोटा सा Revolt था, है ना। और बात करें जॉन सीली की, जो कि ऑब्वियसली कोई सर जॉन सीली ब्रिटिश होंगे, तो उनका ये कहना है होली अनपैट्रियोटिक, है ना, देशभक्ति नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं थी, एकदम सेल्फिश सिपाही म्यूटिनी थी और इसका कोई नेटिव लीडरशिप था ही नहीं और पब्लिक के बीच में कोई सपोर्ट था ही नहीं, ऐसा कहना है सर जॉन सीली का। लेकिन ये कंप्लीट पिक्चर नहीं है, है ना, कंप्लीट पिक्चर नहीं है, बिकॉज इस Revolt में ठीक है सारे लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन बहुत सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी ने, सिविलियन पॉपुलेशन ने पार्टिसिपेट किया था। और जो लीडरशिप थी, ये कहना कि बाहर के लोगों की थी, नेटिव लीडरशिप नहीं थी, ऐसा तो कुछ था ही नहीं। नेटिव लीडरशिप बिल्कुल थी। Unpatriotic, maybe, maybe not very patriotic, maybe देश का कॉन्सेप्ट नहीं होगा बहुत, लेकिन अनपैट्रियोटिक कैसे हो गया, है ना। इसमें बस सिपाही ही नहीं थे, डिसकंटेंट जो था सिपाही का एक वो ट्रिगर पॉइंट था, लेकिन उसके पहले तो बहुत ऑलरेडी रिबेलियन हो रहे थे, बहुत लोग ऑलरेडी नाराज थे। तो चलिए डॉक्टर के दत्ता क्या बोलते हैं उनकी सुनिए। उनका ये कहना है कि The Revolt ऑफ 1857 क्या था, In the main a military in the main a military outbreak which was taken advantage of by certain discontented princes and landlords whose interest has been affected by the new political order. उनका भी ये कहना है डॉक्टर के दत्ता के दत्ता का कि ये मिलिट्री आउटब्रेक तो ठीक था, लेकिन बाकी जिन लोगों ने इसको सपोर्ट दिया, या तो वो नाराज़ प्रिंसेस थे, फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स थे, या किसी का पॉलिटिकल ऑर्डर ये लग रहा था कि अगर ब्रिटिश चले जाएं तो उनकी भलाई होगी। जैसे आप कुंवर सिंह की बात ले लीजिए, ज़मींदारी स्टोर करनी थी, तालुकदार की बात ले लीजिए, ज़मींदारी ज़मीन लेनी थी, बात कहीं ना कहीं सही भी है। द लास्ट मेंशन फैक्टर कि नया पॉलिटिकल ऑर्डर आएगा तो कुछ लोगों को फ़ायदा होगा, उसने एक ऑरा दिया कि पॉपुलर अपराइजिंग जो थी वो सर्टेन एरियाज में लिमिटेड थी। It was never an all India character but was localized, restricted and poorly organized. Datta ऐसा बाद में और भी कहते हैं कि ये ऑल इंडिया कैरेक्टर था ही नहीं इसका, लोकलाइज था, रेस्ट्रिक्टेड था और ऑर्गेनाइजेशन भी पुअर थी। इतना कहे तो बुरा ही कहते हैं। Further says the Datta, Datta और क्या बोलते हैं, movement was marked by absent of absence of cohesion and unity. कोई कोहेशन यूनिटी थी ही नहीं of the purpose among the various sections of the unity की कोई पर्पस था ही नहीं सारे सेक्शन ऑफ द सोसाइटी में, रिबल्स में। खैर, लेकिन वी डी सावरकर क्या कहते हैं वो भी सुनिए, अभिनव भारत वाले। It was at the beginning of the twentieth century, it was at the beginning of the twentieth century that 1857 revolt came to be interpreted as planned war of national independence. ऐसा कहा वी डी सावरकर ने अपनी किताब में। उस किताब का नाम है the Indian war of independence 1857। ये ऑब्जेक्टिव जो है bpsc वगैरह में पूछा जा चुका है, कई स्टेट पीएससी में पूछा जा चुका है। तो याद रखें कि ये जो किताब थी the Indian war of independence, याद रखिएगा 1947 नहीं, Indian war of war of independence 1857, ये जो बुक है ये वी डी सावरकर ने लिखी थी और उन्होंने ये बोला था कि ये एक प्लान्ड वार था नेशनल इंडिपेंडेंस के लिए, इंडिपेंडेंस के लिए लड़ा जा रहा था, पूरी प्लानिंग करके अच्छे से लड़ा जा रहा था, ये देश के लिए लड़ा जा रहा था। Indian war of independence book जो है 1857 ये लिखी थी वी डी सावरकर ने। He said, also he said that it was inspired by the lofty ideal of self rule of Indians through a nationalist upsurge, कि हम सेल्फ रूल करेंगे, हमारा आदमी रूल करेगा। अच्छा, और डॉक्टर एस एन सेन का नाम है, उन्होंने जो किताब लिखी लिखी 1857, सिंपल 1857, ओके, 1857 जो किताब है डॉक्टर एस एन सेन ने लिखी, और उन्होंने ये कहा कि ये शुरू हुआ था धर्म के लिए, the fight began for religion but ended with a war of independence. शुरुआत हुई थी धर्म की रक्षा के लिए, लेकिन बा-, बाद में जो है वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बन गया ये।
और हिस्टोरियन के सुनते हैं। डॉक्टर आर सी मजुमदार का क्या कहना है? उन वो बीच वाला रास्ता अपनाते हैं, वो बोलते हैं कि नहीं, neither the first nor national nor a war of independence as large parts of the country remained unaffected and many sections of the people took part, took no part in upsurge. चलिए ये विरोध में ही बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं कि ना तो ये नेशनल था, न ये कोई वार ऑफ इंडिपेंडेंस था, न ये कोई पहला Revolt था, ऐसे तो ऑलरेडी बहुत सारे हो चुके थे और इसमें कोई खास इंडिया के पॉपुलेशन या एरियाज अफेक्ट हुए नहीं थे। Most of the people of the society, उनका कहना है नाइन टेंथ तो उसने पार्टिसिपेट ही नहीं किया इस अपसर्ज में। लेकिन सबका अपना अपना इंटरप्रिटेशन है। कम्युनिस्ट लोगों का एक अलग ही होता है, उनका कहना है वर्कर और क्लास का कन्फ्लिक्ट है, कार्ल मार्क्स के लोग हैं भाई। तो मार्क्सिस्ट हिस्टोरियन का क्या कहना है कि 1857 का Revolt जो है ऐसा कुछ नहीं था कि ब्रिटिश और इंडियन के बीच में था, वो तो कुछ और था। वो सोल्जर और पेजेंट का डेमोक्रेटिक कंबाइन था जो कि एक फॉरेन और फ्यूडल बॉन्डेज को तोड़ना चाहता था। समझे आप बात को? एक तरफ सोल्जर है और एक तरफ पेजेंट है, आपको पता ही है soldier is what, peasant in uniform. Soldier peasant का एक जो डेमोक्रेटिक कंबाइन बना आपस में, वो फॉरेन रूल को और फ्यूडल बॉन्डेज जो है जिसके अंदर वो दबा हुआ था, है ना, लेबरर, उससे निकलने के लिए ये Revolt किया गया था। लेकिन इस व्यू पे कई सारे क्वेश्चन किए जाते हैं क्योंकि लीडर्स जो थे Revolt के वो तो खुद फ्यूडल बैकग्राउंड से थे, तो ये क्यों कह रहे हो आप कि ये फ्यूडल बॉन्डेज को तोड़ने के लिए था, ऐसा कैसे हो सकता? अच्छा, जवाहरलाल नेहरू का क्या कहना है ये भी सुन लीजिए। उनका कहना है कि हाँ ठीक है, ये फ्यूडल अपराइजिंग थी, ठीक है, फ्यूडल अपराइजिंग थी, ज़मींदार लोगों ने अपराइजिंग की थी, लेकिन इसमें कुछ नेशनलिस्टिक एलिमेंट भी थे। और ये जवाहरलाल नेहरू किस चीज़ में कहते हैं, अपनी जो बुक थी उनकी डिस्कवरी ऑफ इंडिया, उसमें कहते हैं, याद रखिएगा नाम डिस्कवरी ऑफ इंडिया, जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि फ्यूडल अपराइजिंग शुरुआत हुई थी, लेकिन नेशनलिस्टिक टोन तो था, एलिमेंट तो था। एम एन रॉय क्या बोलते हैं, एम एन रॉय का नाम आगे भी आएगा। एम एन रॉय बोलते हैं कि Revolt was a last ditch stand of feudalism against commercial capitalism, है ना। उनका कहना है कि फ्यूडलिज्म का, फ्यूडलिज्म ने स्टैंड लिया कॉमर्शियल कैपिटलिज्म की तरफ। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि कहीं कहीं एम एन रॉय भी एक कम्युनिस्ट विचारधारा के होंगे कि उन्होंने कहा कि ये फ्यूडलिज्म की लड़ाई थी कॉमर्शियल कैपिटलिज्म के खिलाफ। आर पी दत्त क्या बोलते हैं, he also says the significance of the Revolt of the peasantry against foreign domination. वो मानते हैं फॉरेन डोमिनेशन के प्रति पेजेंट्री का ये Revolt था, किसान का Revolt था, और वो एक्नॉलेज करते हैं कि ये जो Revolt था एक डिफेंस था ओल्ड फ्यूडल ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। Anyway, the Revolt of 1857 is not easy to categorize. इतने लोगों के अलग-अलग डिफरेंट व्यूज हैं, कैसे कैटेगराइज करें?
हाँ, हम इसको इस तरह से डिसमिस कर सकते हैं कुछ व्यूज़ के हिसाब से, जैसे एलिया रीस के हिसाब से वो कहता है ये तो एकदम फैनेटिक रिलीजियसनिस्ट का क्रिश्चियन के अगेंस्ट मूवमेंट था। बताइए, मतलब ऐसे व्यूज़ को तो हम बिल्कुल डिसमिस कर सकते हैं। एलिया रीस का जो व्यूज़ है कि नहीं ये तो देखिए पागल धार्मिक लोगों का क्रिश्चियनिटी के खिलाफ विद्रोह था, ऐसा तो बिल्कुल नहीं था। या फिर टी आर होम्स जो हुए, होम्स, उनके भी व्यू को हम लोग हटा सकते हैं। उनका कहना था कि सिविलाइजेशन और बारबेरिज्म के बीच में कन्फ्लिक्ट था। हम लोग बारबेरियन थे, वो लोग सिविलाइज थे, भले हमारे वो लोगों को काट काट के लटका दें। खैर, one can not quite go so far and accept that it is a war of independence also. ये बोलना भी कि war of independence V D Savarkar की तरह, शायद वो भी बहुत सही नहीं होगा। हाँ, ये अलग बात है कि इसमें सीड्स ज़रूर पड़ गए नेशनलिज्म के, सीड्स ज़रूर पड़ गए एंटी इंपेरियलिज्म के, लेकिन एक कॉमन नेशनैलिटी, नेशनहुड, ऐसा तो कुछ वहाँ पे इनहेरेंट नहीं था आपके 1857 के Revolt में। It is doubtful if the separate communities that participated in the revolt did so because they felt a common nationhood. And ये बात पे शक होता है ये कॉमन नेशनहुड के लिए उन्होंने फाइट किया था। Furthermore, what of the southern section which was not part of the revolt? South के तो स्टेट्स ने पार्टिसिपेट ही नहीं किया, तो फिर नेशनल फीलिंग क्या हुई? आप उनको नेशन में नहीं जोड़ रहे हो क्या? Each of the leader had personal cause for revolting. ये बात तो सच्चाई है, हर लीडर का एक अपना पर्सनल कॉज था, हर किसी का एक पर्सनल इंटरेस्ट था जिसको उसको प्रोटेस्ट करना था इस Revolt के थ्रू। लेकिन डॉक्टर सेन बोलते हैं national revolutions are mostly the work of a minority with और without the active support of the masses. ये बड़ी अच्छी बात बोलते हैं डॉक्टर सेन कि देखिए नेशनल रिवॉल्यूशन जो होते हैं कोई ऐसा नहीं कि पूरी कंट्री जो है रिवॉल्यूशन कर देती है, एक माइनॉरिटी, एक खास सेक्शन ही Revolt करता है, बाकी लोग उसको सपोर्ट करें या ना करें, एक्टिव सपोर्ट मासेज ये जरूरी नहीं है। From that point of view 1857 rebellion को हम लोग एक्चुअली नेशनल कैरेक्टर का एक रिबेलियन बोल सकते हैं। One may say that the revolt of 1857 was the first general struggle of Indians to overthrow British rule. हाँ, कहीं फर्स्ट जनरल स्ट्रगल तो था ही, जनरल स्ट्रगल तो बोल ही सकते हैं, ओवरथ्रो तो करना ही था ब्रिटिश रूल को। Even this view has been question, इसको भी कई हिस्टोरियन ने क्वेश्चन किया है और उनका कहना यह है कि जो बाकी आपके पहले के जो अर्लियर अपराइजिंग थे वो भी तो इतना ही सीरियस थे, वो भी तो इतना ही सीरियस थे, वो भी तो फॉरेनर्स को ओवरथ्रो करना चाहते थे, लेकिन उनको तो इतना आपने अटेंशन नहीं दिया। ये लोग ऐसे हैं जो हर बात पे रोते हैं कि नहीं पहले वालों को तो अटेंशन नहीं दिया, पहले वालों को तो ये नहीं किया। ये व्यू से तो आप अग्री नहीं करोगे। However S B Chaudhary observes the revolt was the, क्या बोलते हैं S B Chaudhary historian, the first combined attempt of many classes of people to challenge a foreign power. ये अच्छी बात बोली उन्होंने कि ये कंबाइंड अटेम्प्ट था जिसमें कि मेनी क्लासेस इन्वॉल्व थे, कोई लोकलाइज्ड अटेम्प्ट नहीं था, और इन्होंने फॉरेन पावर को चैलेंज किया था। ये जो व्यू है रियल है इफ़ रिमोट अप्रोच, मान लो कि ठीक है बहुत परफेक्ट नहीं हो लेकिन रियल व्यू तो है फ्रीडम मूवमेंट को समझने का। और उसी के बाद जो है आपका लेटर एज में इसकी सीड्स पड़ती है 1857 में Revolt में, ये बात हम कह सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ व्यूज़ हैं, सुन लीजिए। पहला व्यू है एरिक स्टॉक्स का। वो बोलते हैं कि 1857 stands firmly in historical continuum. Not of course it was the direct product of social forces blowing off the political crust, but rather fortuitous conjuncture that laid these forces behind. Like 1848 in Europe, despite obvious disparities, it was an uprising sans issues that could catch society moving into the earliest stages of modernization. क्या बोल रहे हैं एरिक स्टॉक्स, ये यहाँ पे जानने की जरूरत नहीं, इनके व्यू की जरूरत नहीं है हमें। एस बी चौधरी क्या बोल रहे हैं ये भी हमने पढ़ लिया है। आर सी मजुमदार क्या बोल रहे हैं ये भी हमें जानने की जरूरत नहीं है। और ताराचंद क्या बोल रहे हैं ये सब हमें हिस्टोरियन के व्यू जानने की जरूरत नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं है। और कुछ व्यूज़ हैं, S N Sen, John Lawrence, Marxist interpretation क्या है आपको पहले ही बता दिया कि फ्यूडल और कैपिटल के बीच में है। बाकी एक स्टैनली वॉलपर्ट और जॉन लॉरेंस, परसिवियल स्पीयर, ये सारे जो व्यूज़ दिए हुए हैं Spectrum में यहाँ पे मैं इनको नहीं पढ़ रहा, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, नाम भी इंपॉर्टेंट नहीं है, आप मेरे पे भरोसा रखिए, आप उसको इग्नोर करिए। खैर आगे चलते हैं कि इसको यहीं पे रोकें। चलिए इसको मैं यहीं पे रोकता हूँ। जब नेक्स्ट पॉडकास्ट में हम लोग मिलेंगे तो इस Revolt के क्या कंसिक्वेंसेज हुए थे, बस वो बचा है। फिर सिग्निफिकेंस बचा है थोड़ा सा कि सिग्निफिकेंस क्या था Revolt का, कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं। और लास्ट में जो Spectrum में समरी दी हुई रहती है एक दो पेज की, वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है छोटी सी, तो वो समरी भी मैं आपको जो है जो है एक्सप्लेन करके या पढ़ के सुना दूँगा। तो नेक्स्ट पॉडकास्ट में इस चीज़ को हम लोग समाप्त कर लेंगे 1857 के Revolt को। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए।